नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant की बैठक में जेबीवीएनएल को 750 करोड़ रुपए का ऋण उपलब्ध कराएगी सरकार। Jharkhand में बिजली संकट को लेकर Cm Hemant सोरेन की बैठक Ranchi में हुई, जिसमें राज्य सरकार जेबीवीएनएल को पीएफसी से 750 करोड़ रुपए ऋण उपलब्ध कराएगी। बता दें, बिजली जनरेटिंग कंपनियों का बकाया भुगतान को लेकर Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड को राज्य सरकार अपनी गारंटी पर पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन से 750 करोड़ रुपए उपलब्ध कराएगी। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जेबीवीएनएल को ऋण उपलब्ध कराने की प्रक्रिया शीघ्र पूरी कर ली जाए, जिससे बिजली जनरेटिंग कंपनियों का बकाया भुगतान किया जा सके। Jharkhand में बिजली संकट के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड के कार्यों की समीक्षा की। Jharkhand मंत्रालय में हुई इस बैठक में राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का, ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव अविनाश कुमार, वित्त विभाग के प्रधान सचिव अजीव कुमार सिंह व मुख्यमंत्री के सचिव विनय कुमार चौबे आदि पदाधिकारी उपस्थित रहे। Jharkhand में अगले 24 घंटे के बाद मौसम में हल्के बदलाव हो सकते हैं। 8 दिसंबर से आसमान में हल्के बादल छाएंगे। इससे दिन के तापमान गिरने से ठंड बढ़ेगी। रात के तापमान में एक से दो डिग्री वृद्धि होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार अंडमान सागर के आसपास बना निम्न दबाव का क्षेत्र अगले 24 घंटे के दौरान एक चक्रवाती तूफान में परिवर्तित हो जाएगा। 7 दिसंबर को यह तमिलनाडु तट से टकराकर पश्चिम उत्तर दिशा में आगे बढ़ेगा। इस सिस्टम के प्रभाव से हवा के रुख में बदलाव आएगा। दक्षिणी पूर्व दिशा से हवा आने के कारण Jharkhand के आसमान पर भी बादल छाएंगे। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार इस बदलाव से बारिश होने की संभावना कम है। Jharkhand कांग्रेस के चार जिला अध्यक्ष बदले गए। कांग्रेस आलाकमान ने Jharkhand के चार जिला अध्यक्ष को बदल दिया है। इसके तहत रामगढ़ में पार्टी ने मुन्ना पासवान पर एक बार फिर से भरोसा जताया है। वहीं कोडरमा में भागीरथ पासवान को नया जिला अध्यक्ष बनाया गया। इसके अलावा गढ़वा में अब्दुल्ला हक अंसारी और साहेबगंज में बरकतुल्ला खान को नया जिला अध्यक्ष बनाया गया। बता दें कि कांग्रेस के नए जिला अध्यक्षों की सूची चार दिसंबर को जारी की गई थी। सूची में अल्पसंख्यक, महिला और दलित को जगह नहीं दिए जाने का विरोध भी शुरू हुआ। कांग्रेस आला कमान ने सूची में मंगलवार को फेरबदल करते हुए चार जिला के कांग्रेस अध्यक्ष को बदल दिया है। साथ ही बताया गया है कि बदले गए चारों नेताओं को प्रदेश कांग्रेस कमेटी में पदाधिकारी के रूप में समाहित किया जाएगा।
पुलिस से लूटे हथियार गुमला के हपाद जंगल से बरामद। गुमला जिले के बिशुनपुरा थाना की पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। भाकपा माओवादी द्वारा हपाद जंगल में छिपा कर रखे गए हथियार और गोली बरामद किया है। ये हथियार और गोली पुलिस से लूटी हुई थी। थ्री नोट थ्री की तीन राइफल एवं एक तीन सौ तीन बोर का देसी राइफल के साथ छिहत्तर पीस गोली समेत जूता बरामद किया गया। वहीं रात एवं जंगल का फायदा उठाकर नक्सली रविंद्र गांजू दस्ता का सक्रिय सदस्य इंद्रदेव खेरवार भाग निकला है। मंगलवार को एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने थाना परिसर में पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि गुमला एसपी को गुप्त सूचना मिली कि भाकपा माओवादी रविंद्र गांजू दस्ता के सक्रिय सदस्य इंद्रदेव खेरवार अपने मृतक ससुर के ब्रह्मभोज में शामिल होने के लिए हपदा स्थित अपने ससुराल आया हुआ है। चतरा में नक्सलियों ने दो जेसीबी को किया आग के हवाले। चतरा के कुंदा में नक्सलियों ने लंबे समय बाद एक बार फिर क्षेत्र में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। नक्सलियों ने गारो गांव में सड़क निर्माण कार्य में लगे दो जेसीबी को आग के हवाले कर दिया है। इसके बाद से क्षेत्र में दहशत का माहौल है। वहीं पुलिस ने मोर्चा संभाल लिया है। बता दें, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत पिंजनी से गारो गांव तक चल रहे सड़क निर्माण कार्य में लगे दो जेसीबी को नक्सलियों ने आग के हवाले कर दिया। बताया गया है कि जेसीबी द्वारा सड़क निर्माण कार्य में मिट्टी से फ्लैग भरने का कार्य चल रहा था। इस दौरान नक्सली मौके पर पहुंचे और घटना को अंजाम देने से पहले गोरा गांव को अपने कब्जे में कर लिया था। आदिवासियों के अहित व दमन करने वाले अफसरों पर कार्रवाई करे सरकार, बाबूलाल मरांडी। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि पुलिस अधिकारी मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा और मंत्री आलमगीर आलम को 24 घंटे में क्लीन चिट दे देते हैं, लेकिन आदिवासियों के अहित व दमन करने वाले पुलिस पदाधिकारियों पर सालों साल कार्रवाई नहीं होती। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मुख्यमंत्री ऐसे चिन्हित अफसरों पर कार्रवाई करे जिस राज्य में हजारों केस डीएसपी के सुपरविजन की प्रतीक्षा में थानों में महीनों सालों से पड़े हो, वहां साहेबगंज में एक डीएसपी प्रमोद मिश्रा, हेमंत सोरेन के प्रतिनिधि साहेबगंज के सुपर मुख्यमंत्री पंकज मिश्रा को केस से बचाने के लिए 24 घंटे के भीतर सुपरविजन कर लेता है। 2019 के बाद पाँच गुना अधिक ग्रामीण परिवार आजीविका से जुड़े। Jharkhand में दिसंबर 2019 के बाद से अब तक चौबीस लाख पचास हज़ार नौ सौ चौबीस ग्रामीण परिवारों को सरकार आजीविका से जोड़ने में सफल रही है। इन तीन वर्षों में सखी मंडल के जरिए एक ग्रामीण परिवार लाभान्वित हुए हैं। सरकार का स्थानीय संसाधनों के आधार पर विभिन्न कार्यक्रमों के जरिए ग्रामीण महिलाओं का आजीविका संवर्धन के लिए प्रयास जारी है। सरकार को उम्मीद है कि राज्य को गरीबों के कुचक्र से बाहर निकालने में सखी मंडल की महिलाएं महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। सखी मंडल की महिलाओं और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सशक्त कर राज्य व ग्रामीण इलाकों में खुशहाली एवं समृद्धि लाई जा सकेगी।
किसानों को ऋण माफी योजना का लाभ दे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को Jharkhand कृषि ऋण माफी योजना की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों से अवगत कराया है कि जे के आर एम वाई के तहत राज्य में नौ लाख सात हज़ार सात सौ तिरपन पात्र किसानों के ऋण को माफ़ किया जाना था, लेकिन विभिन्न बैंकों ने केवल छः पॉइंट छः लाख किसानों का डाटा ही अपलोड किया है। इस पर मुख्यमंत्री ने चिंता व्यक्त करते हुए निर्देश दिया है कि मुख्य सचिव की अध्यक्षता में बैंकों के साथ जल्द बैठक कर वांछित पात्र किसानों को इस योजना का लाभ देते हुए ऋण माफी कार्यों में गति दी जाए। किसानों के ऋण माफी से संबंधित समस्याओं का जल्द से जल्द समाधान करें। बैंक में राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का, वित्त विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह, मुख्यमंत्री के सचिव विनय कुमार चौबे, कृषि सचिव अब्बू सहित अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। रग्बी अंडर 18 भारतीय टीम में खूंटी के डेविड मुंडा का चयन। नेपाल के काठमांडू में आगामी 10 और 11 दिसंबर तक होने वाली अंडर 18 रग्बी प्रतियोगिता के बालक वर्ग में भाग लेने वाली भारतीय टीम में खूंटी के डेविड मुंडा का चयन हुआ है। यह जानकारी Jharkhand रग्बी एसोसिएशन और खूंटी जिला रग्बी संघ के सचिव हेजाज असदक ने दी है। उन्होंने बताया है कि गत 8 नवंबर से 4 दिसंबर तक शिव छत्रपति स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स भालेवाड़ी पुणे में आयोजित कठिन चयन प्रक्रिया में संभावित 30 चयनित खिलाड़ियों में Jharkhand से एकमात्र डेविड मुंडा ने 13 सदस्यीय भारतीय टीम में अपनी जगह बनाई है। Jharkhand में बिजली किल्लत को लेकर बीजेपी का धरना। Jharkhand में बिजली संकट गहरा गया है। शहरी क्षेत्र से लेकर ग्रामीण इलाकों में रोजाना बिजली कटौती की जा रही है। इससे आम लोग दिन रात परेशान हो रहे हैं। इस परेशानी को देखते हुए मंगलवार को Jharkhand बीजेपी ने बिजली कटौती की समस्या खत्म करने की मांग को लेकर विद्युत भवन के समक्ष धरना दिया। धरना पर बैठे बीजेपी नेताओं ने कहा है कि हमारी मांगों पर शीघ्र विचार नहीं किया गया तो मुख्यमंत्री आवास का बिजली कनेक्शन काट देंगे। धन्यवाद।